हलो दोस्तों मैं सुन चोहान आपका स्वागत करती हूँ अपने चैनल में तो आज हम बनाएंगी दान्तों के लिए ऐसा रामबाड इनाज अगर आपके दान्तों में दर्द है अगर आपके दान्तों में सूजन है अगर आपके दान्तों में कीडे लग गए हैं अगर आपके मसूडों में सूजन है थोड़ा सा दर्द रहता है या फिर मसूडों से खून आता है या फिर अगर आपके दान्त पीले हो गए हैं या फिर काले या फिर फूरे कलर के हो गए हैं दान्तों में चमक सफेदी नहीं ह दान्तों की मसूडों की मुह की हजारों परेशानियों का सिरफ एक ही इलाज है वो है फिटक्री आपने फिटक्री को यूज किया होगा पानी को साफ करने के लिए लेकिन यह जो फिटक्री है वो दान्तों को भी बहुत जादा साफ करती है तो मैं बताती हूं कैसे आज हम बन kleinen जैंब करा जाथ से इस से सामें रूये पाउडर की कई चलता हो जाए जिसे पूत करें इतना कोद मुझे के हमारी फेट कर दूसरी पानी और उपका ले ना तो फिटगरी का जो पाउडर फॉम यहां पे बन चुका है तो अब ना हम यहां पे हमने दूसी जर्फ भी बहुत अच्छे से चला लिया है इसे एक प्लिट में निकालते हैं और हाथ के मदद से सबसे पहले फिटगरी को हम यहां पे तोड़ते हैं देखा कितना पाउडर फ लेकिन साथ में आपको एक बात का ध्यान रखना है कि इतना अच्छे से कूटने के बाद भी कुछ दाने मोटे रह जाते हैं कुछ दाने महीन लेकिन दानतों के लिए हम एकदम इक्वल साइज के महीन जहां पे दाने चाहिए इसलिए हम इसको छानेंगे भी लेकिन उससे पहले हमें यहां पे सैंधा नमक जो हम व्रत में नमक यूज करते हैं वह वाला सैंधा नमक पत्थर वाला यहां पे कूट लेना है एक चमच के करीब मैंने यह पर एक दम बारी कूट लिया है तो बस दो ही इंग्रीडियंट्स चाहिए एक तो सैंधा नमक और दूसरा पिक्षिर है वो हमें यहां पे चलने के ऊपर रखना है और रखने के बाद ना चान लेना है इससे होगा यह है कि जो भी फिटक्री में मोटे दाने रहेंगे वो उपर ऊपर चलनी के रह जाएंगे और जो महीन एकुल साइज के दाने होंगे वो नीचे की तरफ चण आप एक से दो बार दिन में जरूर से यूज़ करें हफ़ते बर के अंदर ही आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिनना शुरू हो जाएगा तो आप इसे बनाकर किसी कांच या फिर प्लास्टिक के कंटेनर में बंद करके लंबे टाइम तक रख सकते हैं जब भी यूज़ करन मंजन है होममेड वो बनकर तयार है तो दांतों की प्राउबलम के लिए ये वाला मंजन जरूर से बनाएं